मप्र स्कूलों को लेकर शिक्षा मंत्री का बड़ा फैसला. नए सत्र में मिले गालाब. शिक्षकों के लिए प्रशिक्षन. मध्य प्रदेश की स्कूल शिक्षा, स्वतंत्र प्रभार और सामान्य प्रशासन राज्य मंत्री इंदर सिंग परमार का बड़ा बयान सामने आया पर्मार ने कहा कि प्रदेश में इसी सत्र से तिरपन EFA विद्यालयों में AI एक विशय के रूट में पढ़ाया जाएगा। इसके लिए विद्यार्थियों को AI तकनीत का रचनात्मक प्रयोग और मानव कल्यान की दिशा में उप्योग करना सिखाया जाएगा। यह पाठ्यक्रम अति उप्योगी साबित होगा। Microsoft द्वारा 240 घंटों के AI पाठ्यक्रम की कक्षा आठवी से बारवी तक की पुस्तके और टीचर्ज हेंड़बुक उपलब्द कराई जाएगी। साथ ही एक वर्ष तक Microsoft के टीचर ही विद्यालयों में AI विशय पढ़ाएंगे। इस अवधी के विद्यालयों के गनित और भौतिक विज्ञान के शिक्षकों को AI विशय पढ़ाने के लिए प्रशिक्षत भी किया जाएगा। आयुक्त लोग शिक्षन अभे वर्मा ने कहा कि AI आज के जमाने की मांग हैं। यह सौफ्ट्वेर का ऐसा टूल है जो आने वाले समय में इनोधर ब्रेन के रूप में जाना जाएगा। इसके महत्व को देखते हुए निरनाई लिया गया है कि कक्षा दसवी और बारवी ब द्यार्थियों को AI पुप्योग, Machine Learning, Data Processing, Internet of Things और Sentiment Analysis जैसी तक्नीत के बारे में पढ़ाया जाएगा।